तो हवे बजारनी नजर बजट उपर टकेली छे आउता सबता हे 22 चुलाई ये संसत नो बजट सत्र शरू थश्ये पहला दीव से इटले के 22 चुलाई आर्थिक सर्वे रज़ू थश्ये अन्य पछी तेना आगला दीव से 23 चुलाई ये बज़ेट रज़ू थश्ये तो आ ब निकत लईये सम्वादाता लक्षमन रॉइपास से थी लक्षमन जी बजट सत्र की क्या डीटेल्स होगी जी हाँ बजट सत्र का इंतिजार खत्म हो रहा है और इस बजट सत्र पर से सरकार ने भी अपना परदा उठा दिया है और पूरी बिजनिस लिष्ट जारी कर दी है जिसके मुताबिक 23 जुलाई को बजट पेश किया जाएगा 11 बजे 11 बजे कोई 0R नहीं होगा और सीधे बजट पेश किया जाएगा करीब एक से देर घंटे तक बजट स्पीच चलेगा तो बजट में क्या क्या एलान होगा वो उस देर घंटे भी तर आपको पता चल जाएगा लेकिन ये पूरा सत्र जो है वो 22 जुलाई से शुरू होकर के 12 12 अगस्त चलेगा सबसे पहले 22 जुलाई को राष्ट पती दोनों सद्रों को संबोधित करेंगी राष्ट पती के संबोधन के आधे घंटे बाद आर्थिक सर्वे पेश किया जाएगा और उसके अगले दिन बजट पेश किया जाएगा और फिर बजट उसी सत में पारित भ कौन-कौन से बिल पेश कर सकती है कि बिलकुल सरकार ने बिजनस लिस्ट जारी किया उसमें finance बिल जो बजट कहते हैं मोटे तरपे तो उसको तो सरकार पारित करेंगी, इसके अलाव़ 5 और बिल को पारित करेंगी इस पांच बिल में सबसे महतपुन सेक्टर जिसको पर आपको नज़र रखनी है वो है अवेशन सेक्टर यहाँ पर सरकार एयर क्राफ्ट एक्ट 1934 की जगा भारतिय वाई-वान विध्यक पारित करना चाहती है उस बिल को पारित करने के लिए लिश्ट किया गया है इसके तहत अवेशन सेक्टर में मेक in इंडिया को बढ़ावा दिया जाएगा अवेशन सेक्टर में निवेश बढ़ाने के लिए प्रावधान किये जाएंगे और साथ सी साथ अंतराष्टी समझावते की हिसाब से भारती आईवेशन सेक्टर जुड़े कानू में बदलाव किये जाएंगे ताकि भारती आईवेशन सेक्टर को एक बड़ा बाजार मिल सके इसके अलावा दूसरा जो महत्पुन है वो आपको कॉफी प्रमोशन और डेवलप्मेंट बिल सरकार पारित करेगी इसके तहत कॉफी इंड़स्ट्री के विकास के लिए जरुरी प्रावधान किये गये हैं और निवेश कैसे लाया जाए ये प्रावधान किये गये हैं इसी दो सेक्टर जिसमें थोड़ी से निराशा लग रही हुआ है बैंकिंग और इंशुरेंस सेक्टर दिरसल माना यह जा रहा था है कि सरकार इस बजट सत्र में इंशुरेंस अमेंडमेंट बिल लाएगी ताकि कंपोजिट लाइसेंस का रास्ता साफ निकल कर सामने आएगा औ लिष्ट में शामिल नहीं होने के बावजूद कई भी लोगों को आगे चल करके जोड़ा जाता है बिजनेस लिष्ट में लेकिन चुकि घटक दलों की सरकार है इसलिए सरकार इस मुद्दे पर थोड़े सी फूख फूख कर कदम रखना चाहती है जी लक्समान जी स्पोरी चानकारी के लिए आपका धन्यवाद तो कोटक अल्टरनेट असेट बैनेजमेंट ना लक्समी आयर नूँ बजेट उपर कहफू छे के आवखते आरवी आई नू डिविडेंड अपेक्षा करता घणू वदार है दो साथे इश तबने कयू के टेक्स लेप मां राहत मलशे तो कंजुप्शिन मां वदारो जोवा मली शकेशे आजनी तारीक मां बजार नू अनुमान इच छे कि तमारू बजेट मां जेपन तमें आपसो एक तमें संतुलन बनावी राक्षो बिट्वीन ग्रोथ अने अक्षू जे एक्स्पेंडिचर तमने करू छे दाट इस नंबर वान अने एना हिसाबे तमारू फिसकल डेफिसित अमारू जे फिसकल डेफिसित नू डिसिप्लिन छे इक एटला सुदी तमें कायम राखो चो अने मार्केट नू पन अनुमान चे अने अमारू पन एवू मानू छे कि फिसकल डेफिसित मां इलोको काई मेजर फेरफार नती करवाना केम के बे इंप्लिकेशन्स छे एक तो विदेशी रोकाण कारों नू जे पैसा छे डेट अने एक्विटी बनने मां एकदम सकत पॉजिटिव छे एमा थोड़ू इंपक्त हसे कदाच फिसकल डेफिसित मां थोड़ू छूट आवी जाये तो अने बीजी जे अमूप वस्तु छे आउटलूक रेटिंग आउटलू मां सुधार आईवू छे अने कंसिस्टेंटली आ जे पन पगलावों गवर्मेंट हमना लही रिया छे इकाय मिलों को राख से तो अब्विसली एक रेटिंग अपग्रेड नी पन शक्यता छे तो अइस्टर कैपिटल ना अतुल जोशी नो बजेट उपर कहवू छे कि आ बजेट मां कैपिटल एक्स्पेंड नीशर्मा वधारों थाई शके छे साथे सरकार खेडूतों मांटे नवी योजनाओनी जाहरात करी शके छे के मारी युँ अनुमान छे के इवी गणिवधी स्कीम्स गवर्मेंट लॉंच कर से नवा नावा नामो आपीने जेमा 25,000 करोड थी करीने 50,000 करोड नू ऐलोकेशन आपवामा आउशे खास करीने फार्मर्स ने माटे के जेती करीने फार्मर्स ने रहात मड़े एमा पर एक थोड़े के इंटेलिजेंट ट्वेस्ट मने देखाए रही हुचे के जेवरी ते के लोकल लेवल उपर, डिस्ट्रिक लेवल उपर के पच्चायत लेवल उपर एक सबसीडी आपवामा आउशे अनाजना स्टोरेज माटे फूड मनड़ी जे थाईगी चे आपड जेने फ्पो के जे फार्मर्स प्रडूसर्स ओर्गनाजेशन एमा कदा चे आई इंसेंटिवस मूफ करवामा आवे अलड़ी सबसीडी चे इंट्रेस्ट नी उपर पण आ एक नव स्कीम दोवमेंट आपी शके जेनरली दे फार्मर्स नी इंकम वधे शके तो गांधी नगरवा आजो गुजरात नी सेमी कंड़क्टर कंफरेंस नो आयुजन करवा माव्यू सेमी कंड़क्टर शित्र ने बज़िट थी शूँशे आशा आब उद्दाओ पर ट्यूब इंवेस्टमेंट ना शेर्मेन मुरुकप्पन अने भारत सरकारना इलेक्ट्रोनिक्स एंड आई-टी सेक्रेटरी एस कृष्णिन साथे खास वाच्चित करी अमाना सम्वादाता केतन जोशिये आओ जोई सर बज़ेट आ रहा है क्या हम एस्पेक्ट करें कि सेमिकंड़क्टर के लिए कुछ और अनॉस्मेंट भी हो सकते हैं अभी तो हमारा स्कीम आई-एस-म स्कीम अभी चल रहा है इस वाले बज़ट में अभी शायद थोड़ा प्रेमेच्चूर है लेकिन काम जारी है जो स्कीम अलरडी हमारा चल रहा है उस पे काम पूरी तरह से जारी है और थोड़े प्रोपोजल्स भी हमारे पास हैं उनको भ नचल रहा है झाल झाल